नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar. मैं हूं आपके साथ सयाली पांडे। कर्नाटक से उठे हिजाब का विवाद अभी थमता नजर नहीं आ रहा है। इसके समर्थन में भोपाल में मुस्लिम महिलाएं आगे आईं और उन्होंने अनोखे अंदाज में इसका विरोध भी किया। दरअसल Madhya Pradesh के School शिक्षा मंत्री Inder Singh Parmar के हिजाब पर बैन लगाने का बयान देने के बाद ये विवाद छिड़ गया है। हालांकि उन्होंने बाद में सफाई दे दी कि Madhya Pradesh में नया यूनिफॉर्म कोड लागू नहीं होगा, ना ही सरकार के पास ऐसा कोई प्रस्ताव आया है। लेकिन उनके हिजाब वाले बयान का बुधवार को अनूठा विरोध देखने को मिला। मुस्लिम लड़कियों ने न केवल हिजाब बल्कि पूरा बुर्का पहनकर Football और अन्य खेल खेले। इसके साथ ही Bike चलाती युवतियों का एक Video भी Viral हुआ है, जिसमें पीछे बैठी एक लड़की Flying Kiss देते हुए नजर आ रही है। लड़कियों ने बुर्का पहना हुआ था। वहीं जब युवतियों के हिजाब पहनकर Bike चलाने का ये Video Viral हुआ तो प्रदेश में सियासी बवाल भी मच गया। congress और bjp के बीच ट्विटर पर जंग छिड़ गई। bjp के प्रवक्ता उमेश शर्मा ने congress के आरिफ मसूद पर तंज कसते हुए लिखा कि विधायक आरिफ मसूद तो फरमा रहे थे कि हिजाब हमारी बच्चियों को ताका झांकी से महफूज रखने के लिए है, फिर ये Flying Kiss किस लिए दे रही है। वहीं उन्होंने कहा कि राजधानी में सुनियोजित प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है। congress प्रवक्ता नरेंद्र सालूजा ने ट्विटर पर कहा कि bjp अपने राजनीतिक फायदे के लिए कुछ भी कर सकती है। उन्होंने कहा कि गाड़ी का नंबर प्लेट भाजपा के रंग में रंगा हुआ है, क्या ये भाजपा प्रायोजित है? भाजपा जवाब दे, ये बच्चियां कौन हैं? आपको बता दें, इस पूरे विवाद के बीच खेल मैदान में उतरी युवतियों का कहना है कि अगर वो आईएएस अधिकारी भी बन जाएंगी तो भी हिजाब नहीं छोड़ेंगी, हिजाब के लिए वो लड़ती रहेंगी। उन्होंने कहा कि हिजाब हमारी पहचान है, हम इसे मर्जी से पहनते हैं, किसी के दबाव में नहीं। हिजाब मुद्दा नहीं है, बल्कि सरकार को पढ़ाई देखनी चाहिए। ऐसी तमाम खबरों के लिए बने रहिए Aaj Ki Khabar के साथ।